इस चैनल पे दोस्तों हमने हॉल और किचन इन दोनों के बारे में देखा, पर आज के वीडियो में जानेंगे दोस्तों हम कि बेडरूम जब भी आप बनाते हैं तो आपको किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। आज के वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों कि कुछ इस तरह के tips है, जैसे कि आपको कलर कौन से चॉइस करने चाहिए, tile किस हिसाब से लेनी चाहिए, साइज किस हिसाब से होना चाहिए, या फिर कुछ ऐसे भी पॉइंट आ जाते हैं दोस्तों जैसे कि आपकी इलेक्ट्रिक पॉइंट, ऐसी छोटी छोटी चीजें होती है जो कि आप रेगुलरली करवाते ही हो, पर इन tips को जब आप ध्यान में रखते हुए इन चीजों को करते हैं तो ये बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल फील होता है। अब जब बात करते हैं दोस्तों हम बेडरूम की, तो बेडरूम जो है आपके घर का बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट होता है, क्योंकि वहां पर आप रिलैक्स करते हो, रेस्ट करते हो। तो इस वजह से दोस्तों जितना आपका बेडरूम आपके लिए कंफर्टेबल होगा उतना ही रेस्ट जो है आपका सही से हो पाता है, और जितना आपका सही से रेस्ट हो पाता है दोस्तों उतना ही आप दिन भर में तरोताजा महसूस करते हो। तो इस वजह से दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कुछ इस तरह के छह tips जो कि आपका बेडरूम आरामदायक और खूबसूरत बनाने में आपकी बहुत ज्यादा मदद करेगा। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर ही इसे लाइक जरूर कीजिए। तो सबसे पहले पॉइंट की तरफ अगर हम आते हैं दोस्तों, जो कि है पॉइंट नंबर वन है साइज एंड प्राइवेसी। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों बेडरूम के साइज की, तो बेडरूम का साइज जो होता है वो जनरली सभी रूम में थोड़ा सा छोटा होता है, पर इसका मतलब ये नहीं होता कि उसका साइज बहुत ही ज्यादा कम करना है आपको, क्योंकि दोस्तों आपके बेडरूम में न सिर्फ आपका बेड होता है बल्कि वहां पर आपकी अलमारी आती है, ड्रेसिंग टेबल होता है, एक आधा छोटा सा स्टडी टेबल होता है, ऐसा बहुत सारा सामान जो है आपके बेडरूम में होता है। तो इस वजह से दोस्तों बेडरूम का साइज भी आपको बहुत ज्यादा कम नहीं करना है। मिनिमम जो है दोस्तों आपको दस फीट बाय दस फीट का बेडरूम लेना चाहिए। अब ये एक अंदाज हो गया, अगर आपके यहाँ पर जगह थोड़ी सी कम है तो इससे भी कम जा सकते हैं। जनरली जो साइज लिया जाता है वो बारह बाय बारह का बेडरूम जो है वो सफिशिएंट होता है, जिसमें कि आपके थोड़ा बहुत सामान, बेड, ऐसी चीजें आ सकती है। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों प्राइवेसी की, तो ये रूम कुछ इस तरह से होना चाहिए कि जैसा कि आपका हॉल है वहां से आपका बेडरूम डायरेक्टली दिखाई नहीं देना चाहिए। तो इस चीज की तरफ आपको ध्यान देना है। और तो और जो लोग रेगुलरली चैनल पे वीडियो देखते हैं उन्हें ये चीज बिल्कुल ही पता होगी, जब भी आप बेडरूम की खिड़कियों के ग्लास चॉइस करते हो तो ऐसे वक्त में आपको जो है गॉगल ग्लास की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाना है, क्योंकि होता यह है कि अगर आप गॉगल ग्लास लेते हैं तो दिन में तो अंदर का नहीं दिखाई देता, पर जैसे रात हो जाती है दोस्तों ऐसे वक्त में अंदर की जो चीजें हैं बाहर से साफ तौर पर दिखाई देती है। तो ये आपकी प्राइवेसी के लिए बिल्कुल ही गलत बात होती है। तो इस वजह से दोस्तों जितना पॉसिबल हो सकता है उतना आप जो है गॉगल ग्लास को बेडरूम में अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। कुछ इस तरह की जो ग्लासेस है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो, कुछ इस तरह के ग्लासेस जो है दोस्तों उनको आप बिठाने की कोशिश कीजिए जब भी आप अपने बेडरूम के लिए ग्लास चॉइस करने वाले हो तो। और तो और अगर हम बात करते हैं खिड़कियों की, तो खिड़कियों के साइज कुछ इस तरह से होने चाहिए जिनसे कि प्रॉपर वेंटिलेशन और लाइट, ये दोनों चीजें जो है वो रूम के अंदर आ पाए। पॉइंट नंबर दो है जो कि है कलर। अब सबसे ज्यादा एक्सपेरिमेंट अगर आप किसी रूम में कर सकते हो तो वो होता है आपका बेडरूम, क्योंकि जैसा कि आपके किचन और हॉल में आपको लिमिटेशंस होते हैं, क्योंकि वहां पर कुछ जगह पे आपको दागों का ख्याल रखना पड़ता है तो कुछ जगह पे मेहमानों का ख्याल रखना पड़ता है। इस वजह से दोस्तों वहां पर आप बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते। पर अगर हम बात करते हैं दोस्तों आपके बेडरूम की, तो वहां पर आप बहुत सारे एक्सपेरिमेंट जो है वो कर सकते हो, यानी कि कोई वॉल डार्क कर सकते हो, जो कलर भी आपको चॉइस आता है उस हिसाब से जो है आप कलर कर सकते हो। वैसे आप अपने चॉइस अनुसार pink, lavender, grey, marigold, blue, violet, caramel, cream, peach colour, इस तरह के डिफरेंट कलर जो है उनको चॉइस कर सकते हो और तो और टेक्सचर दे सकते हो। एक आध वॉल जो है दोस्तों डायरेक्टली डार्क करने के बाद आप बाकी तीन वॉल जो है उन्हें लाइट कलर में कलर कर सकते हो। और यहाँ पर जिस वॉल को भी आप डार्क करने वाले हो, ध्यान में रखिए वो वॉल जो है प्लेन वॉल होनी चाहिए, यानी कि वहां पर अगर ओपनिंग नहीं है किसी भी प्रकार की खिड़की या फिर डोर, ऐसी चीजें नहीं है, वहां पर आप जो है डार्क वॉल कीजिए, जो कि दिखने में भी अच्छा दिखता है दोस्तों। और जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी कहा है दोस्तों, आपको जो है बेडरूम में खास करके फ्लोरोसेंट कलर को अवॉइड करना है। ये कलर जो होते हैं दोस्तों, इन्हें नियॉन कलर भी कहा जाता है। इन कलर से जो है दोस्तों बहुत ही ज्यादा रोशनी परावर्तित होती है, जिस वजह से दोस्तों वो रोशनी जो है आपकी आंखों को चुभ सकती है और आपका सरदर्द हो सकता है। तो इस वजह से दोस्तों नियॉन कलर को अवॉइड कीजिए। पॉइंट नंबर तीन है टाइल। जैसे कि हमने देखा दोस्तों हॉल में जो है ग्लॉसी फिनिश टाइल अच्छी दिखेगी, किचन में जहां पर आपके दाग आते हैं, स्लिपरी सरफेस होता है, तो वहां पर जो है मैट फिनिश टाइल बेहतर रहती है। पर अगर हम बात करते हैं दोस्तों बेडरूम की, तो बेडरूम में आप दोनों में से जो भी ऑप्शन आपको अच्छा लगता है आपके चॉइस अनुसार जो है आप लगवा सकते हैं। मैट फिनिश अगर लगवाते हैं तो वहां पर जो है आप वुडन फिनिश वाली टाइल लगवाइए, जो कि दिखने में अच्छी दिखती है। और अगर आप ग्लॉसी फिनिश टाइल लगवाना चाहते हैं तो वहां पर कुछ मार्बल की डिजाइन की टाइल्स आती है, वो भी अच्छी दिख सकती है। हालांकि आपको इस चीज की तरफ ध्यान देना है दोस्तों, अगर आप मैट फिनिश टाइल लगवाने वाले हो तो उसमें आपको कारपेट की डिजाइन वाली जो टाइल है उन्हें खास करके अवॉइड करना है। अब वो क्यों? क्योंकि दोस्तों वो जो कारपेट वाली डिजाइन वाली जो टाइल होती है वो कुछ सालों बाद जो है वो एकदम आउट ऑफ फैशन लगने लगती है। तो इस वजह से टाइल जितनी प्लेन और सिंपल होगी उतनी वो आउट ऑफ फैशन होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो इस वजह से दोस्तों इस चीज की तरफ आपको खास करके ध्यान देना है जब भी आप अपने घर की टाइल चॉइस करने वाले हो तो। पॉइंट नंबर चार है अटैच टॉयलेट बाथरूम। आजकल ये अटैच टॉयलेट बाथरूम का जो चलन है वो बहुत ही ज्यादा आ चुका है। लोग क्या कर लेते हैं, अपनी बेडरूम को जो है वो टॉयलेट बाथरूम अटैच कर लेते हैं। अब ये जो टॉयलेट बाथरूम होता है दोस्तों उसमें कमोड होता है, शावर एरिया होता है और तो और बेसिन होता है, यानी कि आदमी जो है बेडरूम से डायरेक्टली बाहर हाथ मुंह धोके ही निकल सकता है। तो दोस्तों ये चीज बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल हो जाती है, खास करके ये चीज जहां पर आपका मास्टर बेडरूम होता है वहां पर की जाती है। जिस वजह से होता है दोस्तों कि आपका टॉयलेट बाथरूम जो है वो आपके बेडरूम को अटैच होता है, जिस वजह से आपको सभी चीजें जो है वहां पर करने में आसानी होती है। तो इसके लिए आपको पहले से प्लान करके रखना है दोस्तों। और कॉमन टॉयलेट होता है वो अदर बेडरूम जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि बेडरूम से अटैच टॉयलेट बाथरूम होना यह आपके लिए बहुत ही अच्छी बात होती है दोस्तों। अगर घर में कोई पेशेंट है या फिर क्वारंटाइन जैसी सिचुएशन है तो ऐसे वक्त में ये बेडरूम जो है वो बहुत ही ज्यादा काम में आते हैं। पॉइंट नंबर पांच है इलेक्ट्रिकल पॉइंट। वैसे तो दोस्तों जनरली हम जो है हमारे घर में इलेक्ट्रिक पॉइंट देते ही है, पर आपको क्या करना है, जब भी आप इलेक्ट्रिक पॉइंट देने वाले हो तो ऐसे वक्त में आपको टू वे कनेक्शन करने हैं। यानी कि होता यह है सिंपल दोस्तों, टू वे कनेक्शन में एक कनेक्शन तो आपके दरवाजे के पास होता है, यानी कि जो बटन होते हैं वो आपके दरवाजे के पास होते हैं, और दूसरे बटन जो होते हैं दोस्तों वो आपके बेड के पास होते हैं। यानी कि लेटे लेटे ही आप जो है अपने घर का पंखा या फिर ट्यूब जो है उसे बंद कर सकते हो। और दोस्तों किसे पसंद है एक बार लेटने के बाद सिर्फ बटन बंद करने के लिए वापस से उठना, तो इस वजह से ऐसे सिचुएशन में ये चीज तो बहुत ही ज्यादा कारगर साबित हो जाती है। तो इसके लिए आप अगर टू वे कनेक्शन करते हैं तो आप जगह पे ही बैठकर जो है अपने घर के पंखे या फिर ट्यूब जो है उन्हें बंद कर सकते हो। देखा आपने कितना कंफर्ट होता है इस चीज में। तो ये छोटी छोटी चीजें आ जाती है दोस्तों जब आप इलेक्ट्रिक कनेक्शन लेते हो तो इसके तरफ आपको खास करके ध्यान देना है। और हाँ, एसी अगर आप लगवाए या फिर ना लगवाए, पर एसी का पॉइंट जो है जरूर निकाल के रख लीजिए अपने रूम में। पॉइंट नंबर सिक्स है storage. अब दोस्तों जैसे कि हमने देखा कि ओवरऑल जैसे कि हमने देखा है दोस्तों बेडरूम में हमें storage की जरूरत पड़ती है। तो storage के लिए हमारे पास एक ऑप्शन होता है जो कि होता है लॉफ्ट। हालांकि जो फ्लैट होते हैं दोस्तों वहां पर लॉफ्ट का प्रोविजन नहीं किया जाता, पर जो घर बनते हैं वहां पर डेफिनेटली लॉफ्ट तो आते ही। यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, एक लॉफ्ट जो है जहां से आप अंदर की तरफ आते हैं रूम में, उसके ऊपर एक लॉफ्ट जो है उसे बना लेना है। अब लॉफ्ट पे जगह ज्यादा मिलती है, इस वजह से पूरे रूम में जो है लॉफ्ट नहीं घुमाना दोस्तों, क्योंकि लॉफ्ट क्योंकि दोस्तों बहुत ज्यादा अगर आप बेडरूम में लॉफ्ट लगवाते हैं तो ये दिखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखता। जितनी आपकी storage की जरूरत है दोस्तों उस हिसाब से जो है आप एक आध लॉफ्ट जो है उसे बना लेते हैं, तो इसमें आप storage भी रख सकते हैं और ये दिखने में भी अच्छा दिखता है। दोस्तों अगर वीडियो के एंड में मैं अगर आपको बताऊं कि ये जो चीजें आ जाती है दोस्तों, जैसे कि कलर का मामले में हुआ या फिर आपके tile के बारे में हुआ या फिर और तो और आपकी इलेक्ट्रिक पॉइंट है, तो दोस्तों ये जो छोटे छोटे पॉइंट होते हैं इनके तरफ अगर आप ध्यान देते हैं तो डेफिनेटली आपका जो बेडरूम है वो बहुत ही ज्यादा आरामदायक हो जाता है दोस्तों, जिस वजह से आप जो है बेडरूम में बहुत ज्यादा रिलैक्स कर पाते हो। और जैसा कि आपने देखा है दोस्तों, ये जो tips है ये करने के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा ऐसे पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती। रेगुलर जो चीजें आप करने वाले होते हैं उनमें ही आपको थोड़े बहुत जो है वो चेंजेस कर लेने हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, जिससे कि चीजें आपके लिए आसान हो जाती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपके कोई अनमोल सवाल या फिर सुझाव हो जिनकी वजह से औरों को भी फायदा हो सके तो डेफिनेटली कमेंट कीजिए। जैसे कि आपको पता होगा दोस्तों, आपके कमेंट की वजह से ही ये वीडियो जो है इसे बनाया गया है। तो जितना हो सकता है दोस्तों आपकी भाषा में जो है आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।